हेलो एवरिवन आज का जो हमारा वीडियो है उसमें हम किट्स इसपीशल वीडियो लाए हैं बैंट इन राखी एट होंब वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताना चाहते हूं कि इसके लिए आपको चाहिए इस तरी की जिपन किसी भी कलार में यूज कर सकते हैं कुछ स्टीकर जे फाइव रुपी से मिलते हैं और एक ग्लिटर शीट तो यह सब चीजे चाहिए आपको यह बनाने के शेप में कट कर लिना है अगेन मैंने ब्लैक लगी ग्लिटर शीट ली तो मैंने यह वाला स्टिक कर जूज किया इसके पीछे डबल साइड टेप लगाए कि इसका ग्लू थूड़ा कम अच्छा था और इसे इसके वपल स्टिक कर दिया है तो इस तरह हुँद हमने इसके प में भी कट कर सकते हैं या फिर इसे लगा कर शीट के उपर इसे शेप में दुबारा कट कर सकते हैं और हां मैंने यहाँ पर इस तरह की डिजाइन वाली सिजर यूज करी है जो कि आपको एमेजन स्लिप कार्ट या पर किसी पास के स्टेशनरी पे मिल जाएगी 100 रुपीज म आपको तीन सेट मिलेंगे अलाग अलाग डिजाइन वाले डिफरेंट डिफरेंट तो यह फायदे का सौधा आप खरी सकते हैं तो अभी मैंने इसके पीछे वापिस से टबल साइड वाले टेप लगाई है और इसके स्टिकर को रिमोव कर दिया है और इसे हम प्रेस करेंग इस सिल्व वाले ग्रिटेश शीट के उपर अब यहां पर हम लू का यूज देंग कर रहे है और टेप का इस चूज इसलिए कर रहे है क्योंकि इसे 3D सा लूग आता है ताकि थोड़ी राखी थोड़ी एट्रेक्टिव लगे और अब हम ले रहें ब्लैक कलर की रिबिन और पर उसके उपर अर्व कर देंगे और उपर से कर देंगे से मजबूत करने के लिए टेच कर देंगे ताकि ये जब तक नहीं सूपता है तक इसके उपर फिक्स रहे होगे तो यह तो यह मजबूत होई जाएगा सो इस तरह से हम easily घर पर बैंटन वाली राखी बच्चों के लिए बना सकते हैं और किसे भी जो उनका फेवरेट क्यरेक्टर है छोटा भी मोटू वतलू इन सबी क्यरेक्टर की राखी हम घर पर ही बना सकते हैं वो भी सिर्फ पांच रुपे वाले स्टिकर यूज करके तो आपको यह वीडियो कैसा लगा है कमेंट करना बिलकुल मत भूलना अगर अच्छा लगा है तो लाइक कर दीजिए शेयर भी करना और अगर आप चैनल पर नाए हैं तो चैनल को सुस्काइब करना मिलेंगे अपने अगले वीडियो ने